हारी तवाही मची हुई है खबर है कि हिजबुल्ला के 200 ठिकानों को तबाह कर दिया गया इन ठिकानों में लॉंचर्स, एंटी टैंक, लॉंचिंग पोजिशन, मिलिटरी बिल्डिंग और हत्यार डीपो को टारगेट किया गया वाई इसराइली सिना के जगहर्टा जिले के आतो शेहर पर हवाई हमला किया गया, हमले में दावा किया कि 18 लोगों की मौत हुई है, 4 घायल हुए है इसराइल के प्रधार मंतरी बिंजमीन नितन्याहुनी कहा कि हम हेजबुल्लाह पर बेरहमी से हमला करना जारी रखेंगे हिजबुल्ला का इसराइल पर सबसे बड़ा हमला चार्ट सैनिकों की मौत से डहला इसराइल साथ लोगों के घायल होने से हाइफा में मची हल चल नसर अल्ला मारा गया लेकिन हिजबुल्ला जिन्दा है हिजबुल्ला का कमर तोडने वाले अटैक के बाद इसराइल इस मौगालते में था कि अब कम से कम हिजबुल्ला इसराइल के खिलफ डायरेक्ट आटैक नहीं करेगा लेकिन हिजबुल्ला ने ऐसा करारा जबाब दिया कि इसराइल के होश उड़ गये हैं हिजबुल्ला ने इसराइल पर हमला उस दिन किया हिजबुल्ला ने इसराइल पर हमला उस दिन किया जिस दिन अमेरिका ने थाड मिसाइल डिफेंस सिस्टम इसराइल की सुरक्षा में तैनात करने की घोश्रा की ये हमला किसी रॉकेट या मिसाइल से नहीं बलकि ड्रोन से किया गया ये हमला इतना सटीक था कि इसराइल को भी मानना पड़ा कि इस हमले की वज़े से उसे भारी नुकसान उठाना पड़ा है हिजबुल्ला के छोड़े दो डोन में से एक को इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट किया या निरोखने में सफल रहा लेकिं दूसरा ड्रोन गॉलानी ब्रिगेड ट्रेनिंग बेस पर तबाही मचाने में कामयाब रहा दो दिनों में इसराइल के खلاफ दूसरा हमला है जब हिजबुल्ला ने सेंटरल इसराइल के विन्यामिना के पास एक मिलिटरी बेस पर ड्रोन से बड़ा हमला किया है इज्राइली मेजिया रिपोर्ट पे कहा गया है कि इसने बेज के अंदर एक डाइनिंग हॉल को रिशाना बनाया था ये हमला उस वक्त हुआ जब इज्राइल के सैनिक खाना खा रहे थे कहा जा रहा है कि जोन के आने के पहले कोई सायरन नहीं बजा था जिसे सेरीकों को सुरक्षित होने का मौका नहीं मिला जंग की शुरुवात से ही इसराइल यू एवी के खतरे का सामना कर रहा है बिन्यामिना मिलिटरी कैम जहां पर ड्रोन अटेक हुआ वो लेवनन की सीमा से महज 65 किलोमिटर दूरी है IDF ने अपनी शुरुवाती जाच रिपोर्ट में पाया है कि ये दोनों ड्रोन समुद्र की सीमा के रास्ते इसराइल में घुसे ये दोनों ड्रोन मिरसाद थे जिने इरान में अबावील टी भी कहा जाता है मिरसाद ड्रोन हिजबुला का आत्मगाती ड्रोन है मिरसाद एक को इरान के महज़र 2 मौडल के डिजाइन पर बनाया गया है इसमें हिजबुला के लिए थोड़े संशोधन किया गये है ये ड्रोन 40 किलोग्राम तक विस्फोटक ले जा सकता है इसके अधिक्तम गती 370 किलो मिटर प्रति घंटा है और इसकी रेंज 120 किलो मिटर तक हमला करने की है ये 3000 मिटर की उचाई तक उड़ सकता है हिजबुला अक्सर इसका इस्तेमाल इसराइली हवाई शेतर में घुसने के लिए करता है सबसे बड़ी बात ये है कि ड्रोन इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को चकमा देने में सफल रहा इसराइली वाई उसेना के विमानों और हेलिकॉप्टरा ने दूसरे ड्रोन का पीशा किया लेकिन ये रेडार से गाइब हो गया इसराइली सेना इसका पता नहीं लगा सकी क्योंके शायद ये जमीन के बहुत खरीफ खुर रहा था अदूमान है कि रेडार से गाइब हो अड्रोन और हमला करने वाला ड्रोन दूनों एक ही थे फिलहाल इसराइली सेना इसकी जाच कर रही है अदाओ कशות, येश निफगाइम, बशलब से निफगाइम, बशलब से निफगाइम पो अच्छव शलिता मप्साइट मेला अला एरूव, कौल अनिफगाइम पूनो लवते अच्छुली अच्छव असकी बलिदू कशर एम मशपखותיהם, कोल अच्छवाइम बशस उनकू लातकेन इतक्षर अबाइटाइम, लाइटकन इतक्शव शलिताइम, शें बसेड़ गोलानी ब्रिगेट इस्राइली पैदल सेना का ही हिस्सा है, इसका गठन 28 फरवरी 1948 को हुआ था, जब उपरी गलील में लेवानोनी ब्रिगेट को दो छोटे ब्रिगेट में विभाजित किया गया था, ये IDF में सबसे अधिक सुसजित ग्राउंड सेना इकाईयों में से ए इस ब्रिगेट को ग्राउंड आउपरेशन को अंजाम देने के लिए जाना जाता है, 1948 के अरब इस्राइली युद्ध के बाद गोलानी ब्रिगेट ने 1950 के दर्शक में कई आउपरेशनों को अंजाम दिया इसराइल पर ताजा हमले ने ये क्लियर कर दिया है कि इसराइल के इस दावे में सौफ इसनी सचाई नजर नहीं आ रही है कि उसने हिजबुल्ला के सारे टॉप कमांडर मार गिराए हैं और हिजबुल्ला के छिकानों पर लगातार हमले कर उसे खरीब करीब तोस्त कर दिया इनको इसराइल के बड़े अधिकारियों को जान से मारने की जिम्मे दारी सौंपी गई थी इनको कारों में आग लगाने का भी जिम्मा दिया गया था और कुछ हपते पहले ही इनकी टेलीग्राम के जरीए भरती की गई थी हजबुला ने इसराइल के बोर्ट सिटी हाइफा को टार्गेट कर रखा है कुछ हफ़तों में सबसे ज़्यादा रॉकेट हाइफा पर ही दागे गए है दावा किया जा रहा है कि दस प्रोजेक्टाइल रेबदान की सीमा से हाइफा की तरफ दागे गए है जिनमें से ज़्यादा तर रॉकेट को इंटरसेप्ट कर लिया गया है जबकि बाकी रॉकेट खुले इलाकों में गिरे है इसराइल के हाइफा से आया एक चौकाने वाला वीडियो देखिए ये वीडियो हाइफा के हुलसल मारकेट का है जहां लोग कामकाजब जूटे हैं लेकिन तभी अचानक एक मिसाइल का चुकड़ा यहां गिरता है और ये शक्स खायल होने से बाल बाल बच जाता है हिजबुल्ला के हमले का करारा जवाब इस बिच इसराइली एर फोस ने दक्षरी लिबनान में बहुत बड़ा हमला किया है हिजबुल्ला के 200 छिकानों को तबाह कर दिया है इन शिकानों में लॉंचस, एंटी टैंक लॉंचिंग पोजिशन, मिलिटरी बिल्डिंग और हत्यार डिपो को टार्गेट किया गया है ये तस्वीर लिबनान के नवाती ही की है जहां कमर्शियल मार्केट पर भिख्षण हमला किया गया है दक्षण लिबनान के नवाती में भियानक तबाही हुई है शहर में दूर दूर तक कोई नहीं दिखाई दे रहा है सिर्फ तेज रफतार गाडिया और इस्राइल के हमलों का बारूद सड़कों पर देखा जा सकता है नवाती दक्षण लिबनान का एक बेहत अहम शहर है लेकिन अब ये शहर किसी शम्शान में तब्दील हो चुका है लिबनान के नवाती में जबदस्त बंबारी हुई है नियू जेटिन सावदा तारिफत इस वक्त उसी इलाके में है कैसा है नवाती का हाल आपको दिखाते हैं नवाती बहुत ही एहम शहर है साउथ बेरोत में और ये बॉर्डर के साथ का एरिया है और अभी भी उपर से जो है वो इसराइली ड्रोन गूम रहे है मैं पूरी तरह से दिखाने की कोश्च करूँगा कि क्या कुछ तबा हुआ है ये नवाती का एरिया है और नवाती एक बड़ा मार्केट है और इस मार्केट में अब हर तरफ से बरबादी हुई है यहां आप मुश्किल सही किसी शक्स को देखेंगे सारे लोग यहां से निकल चुके हैं सिर्फ कुछ रेस्क्यू आपरेशन वाले लोग है बाकि ये आप देख सकते हैं यहां पर क्या है हाल सब कुछ यहां पर तहस नहस हो गया है गाडियां ये स्ट्रीट्स और ये सब तबाह हो गया है ये देखिए लिबनान का विद्धवन स्तै दीख रहा है लेकिन इसराइल पर हिजबूल्ला ने जिस तरह से हमला किया है उसने सारे सवाल प्डे कर दिये हैं कि इसराइल इस इंतिजार में बेचा है कि वो इरान के इकलाँ पर अटवार करेगा और आलम ये है कि इरान के प्रॉक्सी पूरा टैक्स सिस्टम तो पहले से ही खतरनाक रूब ले चुका है हाइफा टैक्स ने साबित कर दिया है कि इसराइल और हिजबुल्ला का युद्ध फस छुका है हाइफा टैक्स ने बता दिया है कि ये युद्ध अब एक तरफा नहीं रा ग्यारंटी फूरी है कि ये जंग लंबी चलेगी हाइफा टैक्स ने बता दिया है कि हिजबुल्ला सूपर आक्टिव है और उसकी ड्रोन पावर से लेकर रॉकेट वाले अटैक्स में कोई कमी नहीं आई है ना आएगी हाइफा में इसराइली अट्डों पर जिस तरहां हिजबुल्ला के ट्रोन फटे वो नेतन यहू के आर्मी के लिए बहुत बड़ा जटका कहा जा रहा है हिजबुल्ला का C3 इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा बन गया है C3 का मतलब 3C 3C के माइने कमांड, कंट्रोल और कम्यूनिकेशन यानि हाइफा अटैक ने बता दिया है कि हिजबुल्ला का C3 बरकरार है अब सवाल उठाए कि जो लीडर्शिप और कोर्स का ओर्डर हसन असरल्ला के वक्त मौजूद था वो अब भी जिन्दा है या ये कहें कि हसन असरल्ला मर कर भी हिजबुल्ला को कंट्रोल कर रहा है यही मैसेज पूरी दुनिया को जा रहा है हिजबुल्ला को बेरूत से अब भी ओर्डर मिल रहा है इसमें कोई शक नहीं ना है उसकी कोई कम्मिनिकेशन लाइन टूटी है उसके हत्यारों ने अब भी इसराइल को अपने टार्गेट पर लिया हुआ है ये सब तब देखा जा रहा है जब दक्षन बेरूत को मिटाने के लिए इसराइल लगातार हमले कर रहा है दक्षन बेरूत की कोई सड़क ऐसी नहीं बची जहां पर गिरी हुई बिल्डिंग का मलबा नहीं नज़र आता लिबनान में इसराइल की बंबारी से दो हजार तीन सो से ज्यादा लोग मारे जा चुके है जबकि घायलों की तादाद ग्यारा हजार पहुँच चुकी है पेरूत ने पिछले कुछ दिनों से जिस तरीकी की बंबारी देखी है उससे लगता था के दहुञाया इलाके से हेजबुणा को काफी नुकसान पहुचा है लेकिन अब आइफ़ा पर अटा करके हेजबुणा ने बता दिया है कि वो अभी इस युद में बरावर हमले करने की ठाकत रखता है हेजबुणा का कोई हड्कौर नहीं है हजबुल्ला का कोई बड़ा कमांडर सामने नहीं है लेकिन फिर भी हजबुल्ला के हमले इसराइल पर तेज हो रहे हैं हजबुल्ला का मकसद साफ है और हाइफा से आने वाली तस्वीरें उसके मकसद को पूरा भी कर रही है हाइफा की सड़कों पर एम्बुलेंस और मिलिटरी की गाड़ियों को दौरता हुआ देखकर पूरा इसराइल ही नहीं अब धुनिया पूछ रही है कि हसन नसरल्ला और उनके कमांडरों को मांडने के बाद भी हजबुल्ला का नेटवर्ट कैसे चल रहा है हेलिकॉप्टर से घायल इसराइली सैनिकों को एयर लिफ्ट करने के तस्वीर पूरी दुनिया में वाइरल हो रही है इसबुल्ला के पास एरपोर्स नहीं है लेकिन वो ड्रोन से हमले करके ये बताना चाहता है कि वो इसराइल को बराबर का जवाब देना चाहता है हेजबुल्ला साबित करना चाहता है कि इसराइल डक्षन लिबनान में घुसकर जो आपरेशन कर रहा है उसका जवाब वो हाइफा में दे रहा है इन दोनों तस्वीरों में एक तरफ इसराइल बहुत मजबूत नज़र आ रहा है जब वो हेजबुल्ला के गड़ में जमीनी अटैक कर रहा है तो दूसरी तरफ हाइफा में उसके पूरे डिफेंस सिस्टम की पोल खुलती हुई नज़र आ रही है इसबुल्ला ने दक्षणी हाइफा में गोलानी ब्रिगेट के अट्डे पर हमला किया यहां इसराइली सेना का बिन्यामीन अड्डा है और यहां पर डोन से पूरे इसराइल में हड़कम पच गया हाइफा में इसराइल के बहुती खास मिलिटरी अड्डे पर हुआ यह बहुती खतरनाक हमला रहा यह नेतनियाहू की बड़ी नाकामी बताई जा रही है हाइफा में आटक के बाद अब सवाल इसराइल के पूरे डिफेंस सिस्टम पर डॉप रहा है जो पहले एरान के एक एक अक्तूबर वाले मिसाल अटक के बाद अपना रुटबा खो जबा है सवाल है कि क्या नेतन याहू का पूरा एर डिफेंस सिस्टम इस वक्त सो रहा था जब हिजबुल्ला ने हाइफा पर ड्रोन लॉंच किये और इसराइली सेना के बहुत ही खास ठिकाने को टार्गेट बनाया लिबनान से लॉंच किये गए ड्रोन को काउंटर करने की जिम्मदारी आयरन डोम पर थी आयरन डोम की रेंच 70 किलोमीटर से ज्यादा है और हाइफा की लिबनान बॉडर से दूरी है 27 किलोमीटर यानि आयरन डोम का रडार रिदक्षिन लिबनान के अंदर गहराई तक किसी भी ड्रोन और मिसाइल को ट्रैक कर सकता है लेकिन 13 अक्तूबर को ऐरन डॉम फेल हो गया वो हिजबुल्ला के ड्रोन को ट्रैक नहीं कर पाया और हिजबुल्ला के ड्रोन ने एजराइल के मिलिटरी ठीकानों पर ऐसा बारूद बरसाया कि सदमा तेल वीब तक लगा है जो सफलता पुर्वक जाकर अपने निशाने पर लग गया उस दौरान उत्तरी हाइफा में तैनात आइरन डॉम भी उसका पता नहीं लगा पाया तभी तो इसराइल की एर सीमा में बिना किसी रोक टोक के ये ड्रोन बिन्यामिना मिलिटरी कैम पहुंसता है और वहाँ बड़ा धमाखा कर देता है साफ है कि हिजबुल्ला के हमले के सामने इसराइल का आइरन डॉम एर डिफेंस सिस्टम सोता रह गया ना ही हाइफा में अटैक से पहले साइरन बजा ये हाइफा की तब की तस्वीरे हैं जब हिजबुल्ला का इटैक हो गया और फिर सेना ने अलाम बजाना शुरू किया अब सवाल है कि इसराइल ने हाइफा पर हिजबुल्ला के हमले के बाद क्या किया गजा के देर अलबलहा में क्या हुआ ये उसकी तस्मीरे हैं बहुत ही खौपनाक वीडियो है इसराइल ने अलगसा स्पताल के बाहर हमला किया है इस हमले में चार लोगों की मौत हुई है और करीब पचास लोग खायल हुए है धमाके के बाद यहां लिगे कैंप में आउग लगग गई और सब कुछ जनने लगा नेतन्याहु ने कहा था कि हसन नसर अलला के मारे जाने के बाद हिस्बुल्la कान्थ हो जाएगा जो नहीं हुआ नेतन्याहू ने कहा था कि वो बेरूत को गज़ा बनाने से पीछे नहीं हटेंगे बेरूत पर हमले जारी है लेकिन हिजबुला एक्टिव है नेतन्याहू ने कहा कि दक्षिन रणान से वो हिजबुला को उखाड फेकेंगे वहां भी ऑपरेशन जारी है और इस्राइल के लिए गुड न्यूस सुनने को नहीं मिली है हिजबुला और इस्राइल के लडाई सिर्फ बॉर्डर पर नहीं हो रही यह कैई फ्रंट पर हो रही है और नेतन्याहू के लिए बड़ी फिक्र की बात ये है कि अब ये फ्रंट इस्राइल के अंदर खुल चुका है इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल अब बिरूद पर बंबारी का नया रिकॉर्ड बना रहा है इसराइल इस बक्त बहुत ज़्यादा दवाब में है नेतन्याहू इरान पर पलटवार करने की सोच रहे हैं लेकिन पतिन और पंजेकेशियान की मीटिंग के बाद इरान से जो रिपोर्ट आ रही है वो इसराइल के लिए बुरी ख़बर कही जा रही है इनसानों की यहां कोई भी साथ नहीं है यहां कदम कदम पर मौत है आस्मान से बरस्ती मौत हिजबुल्ला सिर्फ युद में मार नहीं का रहा इसराइल को मार भी रहा है तब्यत से मार रहा है मार इतनी बहानक है कि उसका ट्वेलर न्यूज एटीन इंडिया रिपोर्टर अरुन सेंग और वीडियो जर्नलिस्ट राकेश नेगी ने कैमरे में कैप्चर की है यह शोर सुनिये रॉकेट की रफ्तार देखिये फिर धमाके का असर खुद बभुद समझ सकेंगे कलेजा थर्रा देने वाले दृष्शब इसराइल में दिख रहे हैं इस बुल्ला के हमले को नई धार मिली है हिरान भी अब खुल कर इसराइल को दहलाने जा रहा है वजए इरान को अब एक औरडर पर मिलेगा हर हत्यार खामनेई की डिमांड पर रात और रात मिलेगी हाइपरसॉनिक मिसाइल कुछ स्पोर्स जब चाहे उसे मिल जाएगा सुपरसॉनिक आसमानी लडाका इरान को ड्यूकलियर थ्रेट हुआ तो आटम बम कभी हो जाएगा जुआर इसराइल हो या अमेरिका इरान को अब किसी से नहीं डर इरान कभी भी इसराइल से नहीं डरा इरान ने हर वार इसराइल के हमले का जवाब दिया इरान ने बम के बदले मिसाइल से दहलाया लेकिन अमेरिका के वार जोन में आने के बाद से इरान की जमीन किसक गई थी इरान को सूपर पावर के जंगी बेड़े डरा रहे थे इरान को न्यूकलियर बमों से लोड़ीड फाइटर जेट से बचने का कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा था मगर अब तेहरान में टेंशन जैसी कोई बात नहीं सुपरीम लीडर अलिखाम नहीं भी बेफिक रहे वज़े है मौसको से हुआ एक एलान इरान को रूस से क्या-क्या गैरंटी मिली है डीटेल वाइट हाउस तक महुँच गई है जिसके चलते करीब एक हफते से नेतन याहू से बातचीत नहीं कर रहे प्रेजिडेंट जो बाइडन ने फटाफट मीटिंग फाइनल कर लिये यानि दो होट लाइन एक्टिव है 24-7 प्रेजिडेंट बाइडन और नेतन याहू नई रणनीती बना रहे है लीडर्स की वार प्लानिंग से अलग युद्ध के मैदान में खून खराबे की लिमिट क्रॉस होती जा रही है हिजबुला के रॉकेट धमा के हाइफा में हाहाकार मचा रहे है जैसे बेरूट जल रहा है ठीक वैसे ही द्रिश्य इसराइल में दिखने लगे है लेकिन इसराइल के बारूदी प्रहार को जेलने की हिम्मत अब हिजबुला में बची रही हिजबुला सीस फायर सीस फायर की दहार लगा रहा है मगर इसराइल कमकसस साफ है हिजबुला, हमास, उती के साथ इनसब के अबुशी ताका, एरान की तबाही जब कि युद में इसराइल को भी भारी कीमत चुकानी पड़ रही है इसमुला लरा के इसराइल को घर में घुसका दहलाने लगे है यह हाइफा सिटी का हाल है इस हुला आर्मी ने हाइफा में रॉकेट धमाके की जड़ी लगा रखी है दाड़ी युद में अचानक सब्समदल सा गया है